क्या आप कार्तिक नेत्राले के नेत्र विशेशे के के साथ ओनलाइन केंसल्टेशन करना चाहते हैं? इसके लिए आप इंटरनेट कनेक्शन वाली कोई भी डिवाइस जैसे की डेस्ट टॉप, लैप टॉप या मोबाइल फोन का इस्तिमार कर सकते हैं आपके द्वारा प्रदान किया हुआ डेटा पूरी तरह सुरक्षित है यह हमारे इंटरनल सर्वर पर रिकॉर्ड होता है और किसी भी थर्ड पार्टी के साथ शेयर नहीं किया जाएं कार्तिक नित्राले में टेली कंसल्टेशन करने के लिए आप हमारी वेबसाइट कार्तिकनित्राले.com पर लॉग इन करें स्क्रीन पर दिये इस ओनलाइन कंसल्टेशन टाप को क्लिक करें यहां आपको पूरी जानकारी मिलेगी साथ ही में आप एक वीडियो लिंक देख पाएंगे जिसमें आप जानेंगे कि कैसे आप अपनी आँखों का फोटो ले सकते हैं और आँखों का वीडियो बनाकर डॉक्टर की सला के लिए भेज सकते हैं यह वीडियो आप अपनी appointment request के साथ upload कर सकते हैं वेबसाइट पर मौझूद इस teleconsultation form को भरे यदि आप पहले कार्ति नित्राले में आ चुके हैं तो अपना KMRD नंबर यहां भरे अपनी सुधा के अनुसार appointment की तारिक चुने हमारे executive उस तारिक पर डॉक्टर की उपलब्तिता के अनुसार appointment कन्फर्म करेंगे अपना एक photo पहचान पत्र यहां upload करें तथा teleconsultation के लिए अपनी सहमती प्रदान करें अब आप teleconsultation की सुविदा उठा सकते हैं आप अब हमारे सुरक्षित payment gateway पेज को देख पाएंगे आपको 400 रुपे teleconsultation का पुक्तान ओनलाइन करना होगा विदेशी नागरिकों के लिए यह फीस 1000 रुपे होगी यह फीस reimburse यह adjust नहीं की जा सकती यदि डॉक्टर आपको teleconsultation के समय सला में hospital में आकर check-up कराने का निर्देश देते हैं तब भी यह फीस आपके hospital check-up के समय adjust नहीं की जा सकती नहीं refund की जा सकती है याद रखिए आपकी सुरक्षा हमारी प्राथमिकता है payment के बार आपको आगे के steps की जानकारी मिलेगी आप अपने vision यानि नजर की चार्ट इस चार्ट से कर पाएंगे चार्ट को 10 feet की दूरी पर रखें इसके लिए एक एक करके दोनों आखों का vision चेक करें दूसरी आख को समय बंद रखें sit को सीधा रखें यदि आप चेश्मा पहनते हैं तो टेस्ट के समय अपना चेश्मा पहने रखें टेस्ट से संबन्दिस सारी जानकारी आपको इस पेच पर मिलेगी अपना central vision चेक करने के लिए एंपसलर grade examination का प्रयोग करें यदि आपसलर grade examination आप रेक रेटिना के central सबसे समय तन शील पोशन मैंकुला का टेस्ट करता है चार्ट को अपने पढ़ने की दूरी पर रखें एवर मिस डॉट को देखें डॉट को देखते हुए सारे corners को भी देखें अगर आप पढ़ने का चश्मा लगाते हैं तो उसका प्रयोग करें और देखें कि क्या आपको dot साफ नसर आ रहा है कोई भी लेंड टेड़ी या टूटी भी नसर आ रही है यह टेस्ट आपके central vision को टेस्ट करने में मदद करता है अपने आग से संबंदित वीडियोज और फोटोज को यहाँ अपलोड करें ताकि हमारे विशेश्यक्य इसको consultation के समय देख पाएं वीडियो consultation से संबंदित सारी जानकारी आपको whatsapp message रथा email द्वारा भेजी जाएगी अपने consultation की तयारी के लिए मैं तो पुन बाते लिख कर रखे जैसे कि आपकी तगलीप या परिशानी आपके स्वास्ते के बारे में आनने जानकारी आप यदि कोई दवाईयां ले रहे हैं टेली consultation करने का कारण इत्याद टेली consultation के लिए एक ऐसी जगा चुने जहां पे रौश्नी एवम शान्ती हो और जहां अच्छी internet speed की सुविदा उपलब्त हो वीडियो consultation हमारे hospital के electronic record के साथ integrated है यदि आप पहले हमें consult कर चुके हैं तो डॉक्टर के पास आपके पुराने record को देखने और उस record को update करने की सुविदा होगी यदि यह आपका हमारे साथ पहला एक appointment है तो आपको नया registration number दिया जाएगा एवम आपकी जानकारी वा prescription उसमें save किया जाएगा आपका prescription जिसमें आपको दिये गए उपचार की जानकारी होगी आपको online भेजा जाएगा साथ में payment की रसीद भी online भीजी जाएगे आपके वीडियो consultation से संब्धित सारी जानकारी हमारे internal server पर पविशे के लिए save की जाएगी अपने online consultation से जुड़े अपने अनुभव को हमारे इस feedback form के माध्यम से जरूर शियर करें यह हमें हमारी सुगधाओं को भेतर पनाने में मदब करता है आँखों से जुड़ी हर एक वीमारी का अपचार वीडियो consultation द्वारा संब्भव नहीं है हमारे डॉक्टर आपको देखने के बादिया निर्ड़ लेंगे कि क्या टेली consultation के माध्यम से आपका इलाज किया जा सकता है या आपको हस्पिटल में आके चेक अप या treatment कराने की जरूरत है चश्मे का नंबर, रेटिना या ग्लोकोमा की चांज टेली consultation के द्वारा संब्भव नहीं है Medical Council of India के अनुसार चार स्थित्यों में टेली consultation किया जा सकता है पेशेंट द्वारा अपने लिए सीधे डॉक्टर की सलाहेतु किसी नाबालिग या अक्षम मरीज के लिए उसके सरक्ष द्वारा भी टेली consultation किया जा सकता है किसी दूसरे अस्पताल में इस्थित्मरीज के लिए अन्य स्वास्तकरमचारी द्वारा भी टेली consultation किया जा सकता है आपके अपने निजी फैमिली डॉक्टर या अन्य रजिस्टर डॉक्टर द्वारा स्पेशलिस अलाह के लिए भी टेली consultation किया जा सकता है कार्तिक नित्राले आपके लिए लेकर आया है टेकनोलोजी के मात्यम से आपको सही समय पर सही जानकारी वसला देनाने के लिए या आधुनेक सो विखाओ